Hello students, welcome to JustMathsEjee. तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग Coordinate geometry के जो हमारा प्रीवियस ईयर Jee Main के Solution Series चल रहे हैं उसमें हम लोग आज हम लोग Coordinate geometry के क्वेश्चन नंबर 8 पे आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 7 तक डिस्कस कर लिए हैं। तो जो बच्चे क्वेश्चन नंबर 7 तक नहीं किए हैं क्लास को, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक डला हुआ है Playlist का, जाइए और वहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर 7 तक ट्राई कीजिए। लेकिन पहले इस क्लास को देख लीजिए, मतलब इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए, फिर करेंगे। तो जो बच्चे फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं, मैं उन्हें बता दूं कि स्टूडेंट्स, ये जो अब आप वीडियो देख रहे हो ये हमारा Jee Main के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो Solution Series चल रहा है उसी Solution Series का एक पार्ट है, जिसमें कि आज हम लोग Coordinate geometry के क्वेश्चन नंबर 8 करने वाले हैं। सर कौन सा क्वेश्चन नंबर 8? तो बच्चे हम लोग क्या किए हैं कि मतलब इस चैनल पे क्या करवाया जा रहा है आपको कि जितने भी Jee Main के एग्जाम में जो भी मैथ्स के सवाल आए हुए हैं जब से स्टार्ट हुआ है Jee Main एग्जाम, जिसको हम लोग पहले ए आई ट्रिपल ई कहते थे, जैसा कि आप यहाँ पे देख भी रहे हैं ए आई ट्रिपल ई लिखा हुआ है, इसी ए आई ट्रिपल ई का नाम 2013 से ना Jee Main हो गया है। ठीक है, जैसा कि ए आई ट्रिपल ई देख रहे हैं, इसका मतलब होता है all India engineering entrance examination. 2012 ही वो लास्ट ईयर था जब इसका नाम ए आई ट्रिपल ई था, इसी साल के बाद से Jee Main एग्जाम हो गया है। ठीक है, तो आज से हम लोग करने वाले हैं Coordinate geometry के क्वेश्चन नंबर 8। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 8 बहुत पिद्दी सवाल था, बहुत इजी सवाल था। क्वेश्चन नंबर आई थिंक जो 7 था और 6 था वो भी इजी सवाल था, लेकिन इसके कंपेयर में ना क्वेश्चन नंबर 7 बहुत अच्छा क्वेश्चन था, वो लोकस पे बेस्ड सवाल था। तो आप चाहो तो जाओ क्वेश्चन नंबर 7 भी देखो, लोकस पे बेस्ड सवाल है। मैं उस क्लास में बोला हूँ कि लोकस पे सवाल आता है, तो अब ज़्यादा इधर उधर की बातें मत नहीं करते हैं, तो हम लोग करते हैं। चलो क्वेश्चन जो हमारा मेन मुद्दा है इस वीडियो का, जो मेन है उसको देखते हैं, है ना। तो देखो ये जो सवाल था ना, बहुत इजी सवाल था। आप देख सकते हैं कि Jee Main में इतने इजी सवाल भी आते हैं। अब आपके मन में डाउट हो रहा होगा सर इतना साल पहले आया है ये, तो अब आ सकता है क्या? बिल्कुल आ सकता है। आप देखो ना क्वेश्चन नंबर 6 जो मैं करवाया हूँ, इजी सवाल है, जाना Playlist में, वहाँ पे जाके देखना क्वेश्चन नंबर 6 2019 में आया हुआ है और देखना वो कितना ईजी क्वेश्चन था। तो ऐसा घबराना नहीं है कि एकदम टफ सवाल ही आता है Jee Main में। 25 मैथ्स के सवाल में 4 से 5 एकदम टफ लेवल रहते हैं, 4 से 5 इजी एकदम लेवल रहते हैं और बाकी मॉडरेट 10 से 12 मॉडरेट लेवल रहता है। ठीक है, तो इस सवाल को मेरी तरफ से अगर आप पूछो तो किस लेवल पे रखोगे? टफ लेवल तो होगा नहीं, मॉडरेट लेवल पे भी नहीं रखूंगा मैं इस सवाल को, मैं इस सवाल को रखूंगा ईजी लेवल पे। ठीक है ना, एकदम ईजी सवाल है ये। देखो क्वेश्चन में क्या है, अगर आपको लगता है कि आप कर लीजिएगा तो आप वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए और खुद से सवाल को कीजिए। ठीक है, और हाँ आंसर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या आया आपका। तो देखिए मैं करता हूँ सॉल्व। लिखा हुआ है इफ द लाइन, ये लाइन है एक, है ना, चलो मार्कर ले लूँ। एक लाइन है जो कि अच्छा इसमें कुछ अननोन भी है भाई साहब, के अननोन है, ये लाइन है। If the line this passes through the point, कहाँ से पास कर रहा है, passes through the point which divides the line join the line segment joining the point this and this in the ratio three is to two, then के। अच्छा देखो सवाल क्या कह रहा है कि मान लो कोई लाइन सेगमेंट होगा, है ना, वो लाइन सेगमेंट ए, ए का कोऑर्डिनेट क्या है वन कॉमा वन मान लो, है ना। एक लाइन सेगमेंट है जो ए और बी को ना ज्वाइन कर रहा है, ठीक है सर। अब इस लाइन सेगमेंट को ज्वाइन कर रहा है, एक लाइन सेगमेंट है जो ए और बी को ज्वाइन कर रहा है। अब इसी में कोई पॉइंट सी होगा जो ए बी को ना थ्री इज टू टू में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। कोई पॉइंट सी होगा जो ए बी को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, थ्री इज टू टू में डिवाइड कर रहा है। मैं सी का कोऑर्डिनेट अल्फा कॉमा बीटा मान लेता हूं, ठीक है, मान लिया। अरे ये बात समझ में। अब क्या कह रहा है कि ये जो लाइन है ना इसी पॉइंट सी से पास कर रहा है। अब आप कहोगे सर कैसे पास कर रहा है, देखो जरा, if the line this passes through the point which divides the line segment, ये जो लाइन है ना कहां से पास कर रहा है ये लाइन भाई साहब, passes through the point, through the point किस पॉइंट से, जो कि which divides the line segment joining the point this and this in the ratio three is to two. मतलब सुनो सौ बात की एक बात, ए बी को ज्वाइन करने वाला लाइन है ना, ए बी को ज्वाइन करने वाला लाइन सेगमेंट को एक पॉइंट सी है थ्री टू टू में डिवाइड कर रहा है, तो ये जो लाइन जो दिया हुआ है ना two x plus y equal to k, इसी से गुजर रहा है, है ना। मान लो यहां से कहीं ऐसे पास कर रहा होगा, ठीक है। तो इस लाइन का इक्वेशन क्या दिया हुआ है, two x plus y equal to k. ऐसा ही सवाल में कह रहा है, सवाल वाला कह रहा है के निकालिए, के फाइंड आउट कीजिए। के क्या है, देखो इस स्ट्रेट लाइन में कांस्टेंट टर्म है, है ना, ये जो स्ट्रेट लाइन दिया हुआ है ना इसका कांस्टेंट टर्म है। अब के फाइंड करना है। अब मैं कैसे समझा कि ये लाइन सी से पास कर रहा है, सवाल में ही कह रहा है कि ये जो लाइन सी है ना वो उस पॉइंट से पास कर रहा है जो पॉइंट ए बी को थ्री टू टू में डिवाइड कर रहा है। देखा क्या बोला मैंने कि जो ये लाइन है ना उस पॉइंट से पास कर रहा है, उस पॉइंट से पास कर रहा है जो पॉइंट ए बी को थ्री टू टू में डिवाइड कर रहा है। तो को, कौन सा पॉइंट थ्री टू टू में डिवाइड कर रहा है, पॉइंट सी डिवाइड कर रहा है। तो बस सिंपल। अब क्या करेंगे, देखो कि अब एक बात बताओ, कुछ लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे करेंगे। मैं क्या करूंगा, पॉइंट सी निकाल लूंगा, सिंपल पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट निकाल लो, है ना, और इस कोऑर्डिनेट को इस लाइन के इक्वेशन में रख देना, हो जाएगा, के का वैल्यू आ जाएगा। आप कहोगे कि सर क्यों रखेंगे, क्योंकि इस लाइन पे जितने भी पॉइंट्स हैं ना, हो सकते हैं ना, वो सारे पॉइंट इस लाइन के क्वेश्चन को सेटिस्फाई करेगा। मतलब उस सारे पॉइंट को इस लाइन पे कितने पॉइंट हो सकते हैं, इनफाइनाइट पॉइंट हो सकते हैं, वो सारे इनफाइनाइट पॉइंट्स इस लाइन के क्वेश्चन को सेटिस्फाई करेगा। उसमें से एक पॉइंट हमें दिख रहा है सी, है ना, वो इसको सेटिस्फाई करेगा। तो अगर आप ये रख दोगे तो यहाँ पे बन जाए, अब अभी बिना अल्फा बीटा निकाले रख दोगे तो two alpha plus beta equal to k, तो वहां से के कैसे फाइंड आउट होगा। तो पहले हमारा क्या टारगेट है, के फाइंड आउट करना। तो चलो के फाइंड आउट करते हैं। के कैसे फाइंड आउट करेंगे, सेक्शन फार्मूला से, इंटरनल सेक्शन फार्मूला है ना, इंटरनल सेक्शन से। तो सिंपल कैसे निकलता है कि देखो इस थ्री का मल्टीप्लाई इस साइड करते हैं ना, टू का मल्टीप्लाई इधर करते हैं ना, तो बताओ जरा अल्फा का वैल्यू क्या होगा। अल्फा मतलब उस पॉइंट सी का एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, थ्री इंटू इधर एक्स कोऑर्डिनेट से मल्टीप्लाई कर दो तो सिक्स प्लस करो, इंटरनल सेक्शन में प्लस होता है, टू इंटू वन टू ही रहेगा, अपॉन में क्या करते हैं एम प्लस एन, याद आया, तो एम प्लस एन मतलब थ्री प्लस टू। ये सिक्स कैसे हुआ दोस्त, थ्री का मल्टीप्लाई टू में किए हैं, थ्री टू जा सिक्स हो गया, और इधर टू का मल्टीप्लाई इधर के एक्स कोऑर्डिनेट से two into one two, two हो गया, तो ये हो गया पाँच, अरे sorry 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 sorry, six plus two हो जाएगा eight, eight upon five, alpha की वैल्यू आ गई एट अपॉन फाइव। ओके चलो बीटा देखो कैसे निकलेगा। अब बीटा मतलब वाई कोऑर्डिनेट, तो थ्री का मल्टीप्लाई करो पॉइंट बी के वाई कोऑर्डिनेट से, है ना, तो three into four twelve plus two into one two ही होगा, है ना, अपॉन में क्या होगा एम प्लस एन ना, एम प्लस एन याद है section formula, internal section formula. Sir हम लोग को कुछ याद नहीं रहता है, क्यों? क्योंकि मेमोरी हमारा फुल हो जाता है सर। <laughs> ठीक है, अल्फा बीटा आ गया, तो अल्फा का वैल्यू क्या है दोस्त, एट बाय फाइव, बीटा का वैल्यू क्या है फोर्टीन बाय फाइव, है ना। अब इसी एट बाय फाइव और फोर्टीन बाय फाइव को क्या करो, इस लाइन के इक्वेशन में रख दो और सेट सॉल्व कर दो, आ जाएगा। क्यों रख सकते हैं, क्योंकि ये जो eight by five two by five है सी का कोऑर्डिनेट है, और सी क्या है, इस स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रहा है, तो इस स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। मीन्स हम लोग इस पॉइंट सी को स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन में रख सकते हैं, है ना। तो चलो रखो, तो रखते हैं, है ना। लाइन पहले लाइन का इक्वेशन लिख लो, two x plus y equal to k, एक मिनट, है ना। तो टू, आ, क्या है एक्स कोऑर्डिनेट बताओ क्या है, चलो टू अल्फा और बीटा रख सकते हैं ना, बीटा इक्वल टू के होगा, अल्फा बीटा पहले मैंने रखा, अल्फा का वैल्यू बताओ क्या है, एट बाय फाइव है, है ना। बीटा का वैल्यू बोलो, बीटा का वैल्यू है fourteen by five equal to k, चलिए सॉल्व करते हैं इसको, ये हो जाएगा sixteen by five plus fourteen by five equal to k. LCM बताओ क्या होगा, फाइव होगा, sixteen plus fourteen equal to k, सो तो नहीं रहे हो, ये कितना हो जाएगा बताओ, यहाँ से आ जाएगी, ये हो जाएगी thirty upon this is six, है ना। तो के का वैल्यू बच्चों क्या आ गया, सिक्स आ गया। जरा देखो ऑप्शन में के का वैल्यू पूछ रहा है क्या, हाँ सर के का वैल्यू पूछ रहा है। ऑप्शन बी गलत, सी गलत, डी गलत, छः है ना, हम्म, ऑप्शन ए गलत। अब ये छः कैसे आ गया, ये मत पूछना थर्टी बाय फाइव सिक्स कैसे हो गया, है ना। तो के का वैल्यू हो गया सिक्स। तो इतना सिंपल क्वेश्चन था जो A I triple E two thousand twelve में आया हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर एट हम लोग कर लिए। नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन करेंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर नाइन के साथ। ओके, तब तक आप करते रहो, पढ़ते रहो, डरना नहीं है। सारे क्वेश्चन कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। Okay, bye, have a nice day, जय हिंद।